दोस्तों, आज हम बनाएंगे bina pyaj tamatar baingan की चटपटी टेस्टी रेसिपी। ये नया तो है ही, बनाने का तरीका भी यूनिक है। इसके लिए मैंने ली है चार लंबे वाले बैंगन, गोल वाले बैंगन से भी ये रेसिपी बना सकते हैं। सबसे पहले बैंगन को छील लीजिए। बैंगन को बिना छीले भी बना सकते हैं, पर छीलने से एक तो ये जल्दी गल जाती हैं और दूसरे खाने में मुंह में छिलके नहीं आते हैं। तो सभी को हम इस तरह से छीलकर तैयार कर लेंगे। अब एक बैंगन लीजिए और उसे चाकू से इस तरह से कट करिए। बैंगन को चॉपिंग बोर्ड या किसी प्लेट पर रख लीजिए। बैंगन के आर पार चाकू नहीं लगाएंगे, बैंगन के आधे हिस्से तक ही हम चाकू ले जाएंगे और इसे इस तरह से पतला पतला कट कर लेंगे। डंठल के तरफ जॉइंट रखेंगे और नीचे की तरफ खुला रखेंगे। देखिए इस तरह से बैंगन को जितना पतला पतला काट सकें उतना पतला पतला काट लीजिए, जिससे इसके इस तरह के लच्छे हो जाएं। सावधानी से काटिएगा जिससे हाथों पर चाकू न लगे। बैंगन काले न पड़े इसके लिए एक बड़े बर्तन में पानी ले लीजिए, आधा चम्मच इसके अंदर नमक डालिए और अब इसके अंदर ये बैंगन डाल दीजिए। ये पानी में अच्छे से डूबे रहें इसके लिए एक भारी बर्तन रख दीजिए इनके ऊपर। अब एक तड़का पैन में एक बड़ा चम्मच तेल गरम करके ले लीजिए। इसके अंदर हम डालेंगे डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर, एक चम्मच आमचूर पाउडर, एक चम्मच नमक। साथ में हम डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हाँ, ध्यान रखिएगा तेल हल्का गर्म हो जिससे मसाले थोड़े भुन जाएं, जले नहीं। अब बैगन को पानी से निकालकर हम चॉपिंग बोर्ड पर या एक प्लेट में रख लेंगे। इनके ऊपर जो पानी है उसे किचन टॉवल से पोंछ लेंगे। बैंगन को नमक के पानी में डालने से इनके लच्छे थोड़े हार्ड हो जाते हैं। इधर मसाले तेल में फूल भी गए हैं। तो अब एक बैंगन ले लीजिए, इसको बीच से फैला लीजिए इस तरह से। डंठल के तरफ एक अंगूठा रख लीजिए और इसके अंदर चम्मच से ये मसाला भरिए। डेढ़ चम्मच मैंने मसाला इसके अंदर भरा है। अब इसको इस तरह से दबाते हुए ऊपर की तरफ हाथ को ले जाइए। एक बार में ही सारे मसाले सभी तरफ से अच्छे से फील हो जाते हैं। अगर कहीं से मसाला निकलता है तो उसे उंगली से बराबर कर लीजिए।
देखिए मसाले अच्छे से लग गए हैं सभी तरफ। इसी तरीके से सभी बैगन में मसाला भरकर तैयार कर लीजिए। देखिए इस तरह से। अब एक पैन में हम एक बड़ा चम्मच ऑयल गरम करेंगे। इसके अंदर ये बैगन डालेंगे एक एक करके। इन्हें आप तवे पर भी बना सकते हैं। सभी को डालने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम टू लो कर दीजिए और इन्हें ढककर तीन से चार मिनट तक पका लीजिए।
ऐसा पलटना चाहिए
ये देखिए बैगन हाफ कुक हो गए हैं, तो हम इन्हें पलटकर दूसरी तरफ भी पका लेंगे। कम ऑयल में भी ये बैगन अच्छे से फ्राई हो जाते हैं। मैंने थोड़ा ज़्यादा ऑयल डाल दिया है, आप इस बात का ध्यान रखिएगा। अब एक बार और ढक्कन लगाइए और दूसरे तरफ से भी इन्हें तीन से चार मिनट तक पका लीजिए। और ये लीजिए दूसरे तरफ से भी ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं। इन्हें दाल, चावल, रोटी, पराठे या किसी भी चीज़ के साथ सर्व करिए। ये बहुत ही ज़्यादा चटपटे, नरम और मुंह में घुल जाने वाले होते हैं। इन्हें baingan masala, baingan fry, baingan Bharta या baingan ki Kalonji क्या नाम देना चाहेंगे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और रेसिपी पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। और रोज़-रोज़ नई-नई रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ में एक घंटे की बटन आएगी उसे भी प्रेस कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।